हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। वो टॉपिक है जॉब वर्सेस बिजनेस। जॉब के बारे में हम सबको पता है, हम में से बहुत से लोग एम्प्लॉयज़ हैं, जॉब वाले हैं। जैसे कि कोई व्यक्ति कहीं काम करने जाता है, नौकरी करने जाता है किसी एम्प्लॉयर के पास, चाहे वो सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट नौकरी हो, उसको हम जॉब या नौकरी या सर्विस कहते हैं। तो उसमें क्या होता है कि हम जहाँ भी काम करते हैं तीस दिन तक जाते हैं, इकतीस दिन जाते हैं, फिर हमें last day of the month salary मिलती है। कुछ लोग मजदूरी करते हैं, जैसे कि आप जब मकान बनाते हैं तो आपके यहाँ मजदूर आते हैं, उनको वो सारा दिन काम करते हैं, आठ नौ घंटे काम करते हैं, फिर उनको पैसा चाहिए। हम जॉब वाले जो हैं तीस दिन काम करते हैं, हमको पैसा चाहिए। तो हम लोग किस आधार पे काम करते हैं? इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन पे काम करते हैं। इसका मतलब है कि काम किया और पैसा लिया। जो जितना ज़्यादा गरीब होता है वो उतनी जल्दी पैसा माँगता है। एक मज़दूर शाम को पैसा माँगता है, एक कोई आपने रैंडमली किसी को उठा लिया कि चल मेरा ये थोड़ी हेल्प करा दे, उसने हेल्प करा दी, वो तुरंत पैसा मांगेगा। और वो सारे दिन के बाद देखो फिर शाम को वैसे के वैसे होंगे, या दस साल बाद उन्हें देखो वो वैसे के वैसे होंगे, कोई चेंज नहीं होता उनकी लाइफ में। एम्प्लॉयज़ की भी लाइफ में कोई ज़्यादा चेंज नहीं आता है, उनकी हर साल इंक्रीमेंट लगती है, उनके डीए मिलता है, टीए मिलता है, एचआरए मिलता है, बहुत सारे पर्क्स मिलते हैं, लेकिन वो सबके सब ना एम्प्लॉयज़ ही हैं। तो उनकी लाइफस्टाइल को अगर आप देखो, अगर आपने ऑब्जर्व किया हो, कभी ध्यान से देखा हो, तो जो वो तीस साल पहले थे रिटायरमेंट पर भी उनकी वही माइंडसेट रहता है। माइंडसेट में कोई चेंज नहीं आता। उनकी लाइफ हमेशा एक तारीख से लेकर तीस तारीख के बीच में चलती है। दस तारीख तक वो राजा की तरह जीते हैं, उसके बाद वो धीरे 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 बचत करने पर शुरू हो जाते हैं, मीन्स पैसा कम खर्च करते हैं, दबा के रखते हैं, भींच के रखते हैं मुट्ठी को। और पच्चीस तारीख से तीस तारीख के बीच में वो नेक्स्ट सैलरी का इंतज़ार करते हैं। तो उनकी लाइफ इस तरह से चलती है, चाहे वो पाँच हज़ार सैलरी कमाने वाला हो, चाहे दस हज़ार कमाता हो, पचास हज़ार कमाता हो, दो लाख कमाता हो, या महीने के पचास लाख कमाता हो, हर एक का अपना अपना लाइफ स्टाइल उनकी सैलरी के हिसाब से सेट हो जाता है। वो उसी लाइफ स्टाइल में जीते हैं और उसी सैलरी को उसी तरीके से वो यूज़ कर लेते हैं, करते रहते हैं कि उनका जो लाइफ है वो एक से तीस के बीच में ही चलती है। उनके पास ना तो कभी समय होता है कि वो लैविशली समय खर्च कर सकें अपने अपनों के साथ, अपने जिम पर, अपने टूरिज़्म पर, कहीं भी वो अपने शौक़ पे समय खर्च नहीं कर सकते हैं। They have limited time, क्योंकि डेली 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 तो उन्हें ऑफिस जाना होता है। तो तीस पैंतीस साल उनकी ज़िंदगी के निकल जाते हैं और वो वो साल होते हैं जब वो सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक थे, सबसे ज़्यादा उनके पास खूबसूरती थी, ताकत थी, एनर्जी थी, ऊर्जा थी, जब वो घूम सकते थे लेकिन नहीं घूम पाए।
पैसा लिमिटेड होता है, एक तारीख को आता है तीस को ख़त्म हो जाता है, फिर एक को आता है फिर तीस को ख़त्म, फिर एक को आया तीस को ख़त्म। कुछ कुछ छोटी छोटी बचत उनकी एल आई सी इंश्योरेंस वगैरह में या कुछ लोग स्टॉक में लगा के कुछ बचत कर लेते हैं। लेकिन वो जब कोई बड़ा काम आ जाता है, बच्चों को अब्रॉड भेजना है या बच्चों की शादी करनी है या मकान बनाना है, तो वो लोन लेकर ही ऐसा काम कर पाते हैं।
अब्रॉड।
ठीक है। दूसरे लोग होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड लोग, जो अपनी फैक्ट्री डाल लेते हैं, दस बारह एम्प्लॉयज़ हैं उसमें, या अपनी दुकान खोल ली, या वो अपना मतलब जैसे लॉ फर्म है या वकीलों वाली फर्म है, अपनी फर्म खोल लेते हैं। या जैसे सीए होते हैं वो लोग भी अपनी फर्म खोलते हैं, पाँच छः एम्प्लॉयज़ रखते हैं, लॉयर्स भी अपने पाँच छः एम्प्लॉयज़ रखते हैं। और कुछ लोग फैक्ट्रीज़ खोलते हैं, जैसे प्लास्टिक दाना की फैक्ट्री या कोई भी जहाँ लेथ मशीन लगी होती है, फैक्ट्रीज होती हैं। तो वो सब ये कहते हैं कि हम अपना बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन वो बिजनेस नहीं है मेरे दोस्त, वो है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। तो जहाँ वो खुद को काम दे रहे हैं या दो चार और लोगों को काम दे रहे हैं, तो उसको वो बिजनेस मान लेते हैं। ये लोग पैसा ठीक ठाक कमा लेते हैं, लेकिन समय इनके पास कभी भी नहीं होता। फिर तीसरी कैटेगरी होती है बिजनेसमैन की। तो ये जो दूसरी कैटेगरी थी ये सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं, खुद को एम्प्लॉयमेंट देने वाले लोग होते हैं। तो बिजनेसमैन क्या होता है? तो बिजनेसमैन वो होता है जो सिस्टम बनाता है। सिस्टम की बात मैंने पहले भी अपने वीडियोस में की है। सिस्टम का मतलब है एक ऐसा सिस्टम क्रिएट करना जिस पे आप चार पाँच साल वर्क करके अपना सिस्टम क्रिएट करते हैं, और फिर आप काम करें या ना करें, आपका सिस्टम आपके लिए काम करता है। इसका मतलब ये हुआ, ये मैं थोड़ा और तरीके से समझाती हूँ। मीन्स कि अगर आप नदी पे से पानी भरने जाते हैं, रोज़ की आपकी रिक्वायरमेंट्स होती है, आप तीन चार बाल्टी पानी भर के लाते हैं अपने फैमिली के हिसाब से, तो आप रोज़ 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 जाते हैं, रोज़ बाल्टी भर के लाते हैं, रोज़ जाते हैं, रोज़ बाल्टी भर के लाते हैं, रोज़ जाते हैं, रोज़ बाल्टी भर के लाते हैं, और शाम तक वो पानी ख़त्म हो जाता है, आप सुबह फिर जाते हैं लेकर आते हैं। तो नौकरी करने वाला और सेल्फ एम्प्लॉयड यही कर रहा होता है कि वो डेली जाता है, डेली जाता है, डेली बाल्टी भर के लाता है, डेली बाल्टी भर के लाता है और अपना काम चलाता रहता है। लेकिन बिजनेसमैन क्या करेगा, वो सिस्टम बनाएगा। तो यहाँ पे कैसे बात बनेगी कि नदी से पाइपलाइन बिछा ली जाए अगर घर तक के लिए, तो आप जब भी नल खोलोगे आपके घर में पानी अवेलेबल होगा। तो आपने एक पाइपलाइन का सिस्टम डाल लिया, ये होता है सिस्टम। आप चाहे सो रहे हो तब भी आपके घर में पानी होगा, सिर्फ टैप ऑन करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप घर से बाहर गए हुए हैं, दो महीने के लिए बाहर चले जाएं, जब भी आके नल खोलेंगे तो आपके पास पानी आ रहा होगा।
तो ये होता है सिस्टम। तो ये लोग सिस्टम बनाते हैं। अब देखो, नदी से घर तक पाइपलाइन एक दिन में तो नहीं बिछ जाएगी ना, लेकिन एक बार बिछ गई तो उसका बेनिफिट हमेशा आपका पीढ़ी दर पीढ़ी मिलता रहेगा। तो एक बार मेहनत करके ये बिजनेसमैन जो होते हैं अपना सिस्टम खड़ा करते हैं। इसमें 500 लोग भी हो सकते हैं, 500 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ये सिस्टम बनाते हैं और एक समय के बाद सिस्टम इनके लिए काम करता है। ये लोग काम करें या ना करें, इनके पास एम्पल पैसा आता रहता है, एम्पल टाइम होता है। फिर उस टाइम को ये कहीं भी अपने लिए यूज़ करें, चाहे पार्टी करें, चाहे टूरिज़्म के लिए निकल जाएं, चाहे अपने शौक़ पूरा करने के लिए टाइम दें, कुछ भी कर सकते हैं, फैमिली को टाइम दें, जो भी इनका दिल करता है वो करते हैं, क्योंकि इनके पास टाइम भी होता है और इनके पास पैसा भी होता है, राइट। फिर तो और फिर नेक्स्ट कौन सी कैटेगरी होती है जो हाईएस्ट प्रायोरिटी पर है, वो होती है इन्वेस्टर, जिनका पैसा उनके लिए काम करता है। तो जॉब वर्सेस बिजनेस में यही डिफरेंस होता है कि जॉब वाला रोज़ ऑफिस जाता है, एक बार तनख्वाह लाता है। बिजनेस वाला अपने एक बार कुछ समय चार पाँच साल लगा के सिस्टम क्रिएट करता है, फिर एंजॉय करता है। और कई बार वो एक से ज़्यादा सिस्टम भी बनाता है, उसकी इच्छा वो बनाना चाहेगा तो बना लेगा, तो ज़्यादा सिस्टम भी बना सकते हैं। तो जितने ज़्यादा सिस्टम होंगे उतनी ज़्यादा आपको आर्थिक स्वतंत्रता यानी फाइनेंशियल फाइनेंशियल फ्रीडम रहेगी। तो चॉइस is yours. आपको एम्प्लॉय होते हुए अपना सिस्टम बना लेना चाहिए, उम्र और एनर्जी रहने के साथ साथ, क्योंकि एक समय के बाद आपके ऊर्जा कम हो जाती है, उम्र बढ़ जाती है, बीमारियां लग जाती हैं, कुछ कुछ होता है। फिर आप सोचेंगे कि मैं तो तब ये काम कर लूँगा जब मेरे पास समय होगा, या मैं तब एफर्ट डालूँगा, पैसा डालूँगा जब मेरे पास समय और पैसा होगा, एनर्जी होगी। तो ऐसा कोई परफेक्ट दिन कभी भी किसी भी चीज़ के लिए नहीं आता है। अच्छी चीज़ों को हम हमेशा टालते रहते हैं, लेकिन बुरी चीज़ों को हम कभी नहीं टालते। कभी गुस्सा आया तो उसे टाला है, तुरंत चिल्ला दिया ना किसी के ऊपर, बुरा लगा तो एकदम जाहिर कर दिया ना फेस से, बातों से, कैसे भी। फिर अच्छी चीज़ों को क्यों टालते रहते हो भाई? उसके लिए कोई परी थोड़ी आएगी, मुझे ही परी मान लो, मैंने बता दिया, अब तो कर लो। करना चाहिए अपने लिए, अपनों के लिए। Thank you.